राजद का सवाल है तो राजद के चरित्र में है गाली देना, मारपीट करना, आतंक फैलाना, दंगा करना। भाजपा कहाँ से इसमें निर्दोष है जी? भाजपा ने ही तो नीतीश कुमार जी को नीतीश कुमार बनाया। नीतीश कुमार जी की अपनी औकात क्या है? अपने से कभी मुख्यमंत्री बन सकते, मंत्री बन सकते थे क्या? नीतीश जी के चरित्र में है, जिसके साथ रहते हैं उसका नुकसान पहुंचाते हैं।
पलायन, आपकी सरकार आएगी तो पलायन रुक जाएगा Bihar में।
बिल्कुल रुक ही नहीं जाएगा, रिवर्स कर देंगे। जो पलायन की है वो पाँच साल के अंदर वापस आ जाएंगे। कम से कम पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की नौकरी करने के लिए Bihar के बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ
नमस्कार, मैं हूं सागर कुमार, Bharat Live देख रहे हैं आप। देखिए, Bihar की राजनीति लगातार करवटें बदल रही है, लगातार बयानबाजियां जो हैं अब खुलकर सामने नजर आ रही हैं। एक दूसरे पर वार और पलटवार का दौर शुरू हो चुका है। हमारे साथ आज विशिष्ट अतिथि के रूप में जुड़ चुके हैं सच्चिदानंद राय जी, जो कि एमएलसी हैं, जन सुराज प्रशांत किशोर की जो यात्रा चल रही है उसके समर्थित उम्मीदवार भी हैं। सर, क्या कहेंगे, Bihar की जो राजनीति अभी चल रही है, लगातार वार पलटवार का दौर शुरू हो चुका है चुनाव से पहले, और अब देखिए बयान आ गया, एक जो मंत्री हैं राजद के, उनका कह, वो कह रहे हैं कि अधिकारियों को हम गाली देकर आए हुए हैं और गाली देते रहते हैं अधिकारियों को, क्या कहेंगे?
देखिए, ये तो खैर राजद के चरित्र में है, गाली देना, मारपीट करना, जंगल राज की तरह राज करना, ये तो उनके चरित्र में है, इसलिए वो चरित्र के बाहर का काम तो कर नहीं रहे हैं। सुरेंद्र जी जो कर सकते हैं वही कर रहे हैं, लेकिन अधिकारियों को भी हम छोड़ नहीं सकते। सही बात है, अभी Bihar के अधिकारी गाली के पात्र हो चुके हैं। मैंने, मैं जायज़ नहीं ठहरा रहा हूँ कि मंत्री को किसी को गाली देना चाहिए या किसी को भी गाली देना चाहिए, विधायक या साधारण नागरिक को भी किसी अधिकारी को गाली देना चाहिए, इसके पक्ष में मैं कभी समर्थन नहीं कर सकता हूँ। लेकिन स्थिति ऐसी बन गई कि कोई गाली देता भी है तो गलत नहीं करता है। आज देखिए तो ये, ये कोई अधिकारी किसी जनप्रतिनिधि तक को सुनने को तैयार नहीं है, जनता की तो बात ही छोड़ दीजिए।
तो राजद के एक विधायक पहले भी अधिकारियों को अनाप शनाप बोल चुके हैं, वो पूर्व मंत्री भी रहे हैं, कृषि मंत्री।
मैंने कहा ना कि जहाँ तक, अ, राजद का सवाल है तो राजद के चरित्र में है गाली देना, मारपीट करना, आतंक फैलाना, दंगा करना, ये उनके चरित्र में है, इसलिए अपने चरित्र के बाहर का काम तो कर नहीं रहे हैं।
और भाजपा चुटकी ले रही है।
<coughs> भाजपा कहाँ से इसमें निर्दोष है जी? भाजपा ने ही तो नीतीश कुमार जी को नीतीश कुमार बनाया। नीतीश कुमार जी की अपनी औकात क्या है? अपने से कभी मुख्यमंत्री बन सकते, मंत्री बन सकते थे क्या? ये जो Bihar के, के, के ललाट पर एक नीतीश कुमार जैसा धब्बा जो चिपका दिया है तो भाजपा नहीं किया है। तो भाजपा कैसे अपने आप को निर्दोष मान सकती है इस मामले में? ठीक है, दूसरे के कंधे पर रखकर बंदूक चलाते हैं, बंदूक तो आपकी ही होती है।
अच्छा, नीतीश कुमार जी अब डोरे डाल रहे हैं। देख रहे हैं कि जिस प्रकार से मंचों से उनके बयान आ रहे हैं तमाम नेताओं के बारे में भारतीय जनता पार्टी, तो एक सॉफ्ट कॉर्नर कहीं ना कहीं नजर आ रहा है। और दूसरी तरफ राजद लालू प्रसाद यादव श्री कृष्ण बाबू के जयंती में जाते हैं तो नाम तक नहीं लेते हैं। फूलपुर से चुनाव लड़ने की चर्चाएं चल रही हैं नीतीश कुमार की प्रधानमंत्री उम्मीदवार के तौर पर, क्या कहें?
देखिए, उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ेंगे, मैं मैं नहीं समझता कि ऐसा दुस्साहस करेंगे वो। क्योंकि पता है कि जमानत तो दूर की बात है, आंकड़ा सौ से ऊपर ना जाए, हज़ार में भी नहीं घुस पाएगा, उतना भी वोट नहीं मिलेगा, इसलिए वो तो नहीं करेंगे वो। लेकिन जो बात कर रहे हैं सॉफ्ट कॉर्नर की, सॉफ्ट कॉर्नर नहीं, नीतीश जी के चरित्र में है, जिसके साथ रहते हैं उसका नुकसान पहुंचाते हैं। जब भाजपा में थे तो भाजपा का नुकसान पहुंचा, भाजपा के साथ थे तो भाजपा का नुकसान पहुंचा रहे थे और जंगले के बाहर जो है वो राजद से संपर्क बनाए हुए थे। अभी राजद के साथ हैं तो राजद को नुकसान पहुंचा रहे हैं और जंगला के माध्यम से जो है वो ताका झांकी चल रहा है भाजपा के साथ में, और अनुसंधान में एक बिठा रखे हैं अपने जो उपसभापति हैं विधान विधान परिषद के हरिवंश जी, ताकि जो है वो अगर कोई कोई द्वार खुला रहे।
बातचीत का द्वार खुला रहे।
तो ये तो उनका तो हमेशा एक दरवाज़ा रहता है, खिड़की रहता है, एक अनुसंधान रहता है। ये नीतीश जी को तो लोग जान गए हैं। अब अब वो अब अब वो पलटते हैं तो किसी को आश्चर्य नहीं होता है, क्योंकि उनके चरित्र में है। जैसे गिरगिट रंग बदलता है तो किसी को आश्चर्य नहीं होता है, उसी तरह से जब नीतीश कुमार जी पलटते हैं या यहाँ वहाँ की जब बातें करते हैं किसी को आश्चर्य नहीं होता है। अब ये अलग बात है कि जो सौदा मांग रहे हैं वो सौदा भाजपा मानेगी कि नहीं मानेगी। आज मान जाए, आज शाम को देखिएगा कि त्याग पत्र दे के फिर से शपथ ले लेंगे
नहीं, सम्राट चौधरी ने तो Bharat Live से बात करते समय कहा कि हम नीतीश मुक्त सरकार बनाने की दिशा में कार्य कर रहे हैं।
ना। वो तो खैर सम्राट चौधरी नहीं चाहेंगे तो भी नीतीश मुक्त सरकार हम लोग बना देंगे। वो वो संकल्प तो भाजपा जन स्वराज्यों ने ले रखा है। नीतीश मुक्त, तेजस्वी मुक्त, भाजपा मुक्त सरकार जो है आपको 2025 में देखने को मिलेगा।
अच्छा, 2025 ही लक्ष्य है आपका?
एकदम 25 में होगा, 25 में ही होगा। हमको सिर्फ चिंता इस बात की है कि 25 तक सरकार टिकेगी कि नहीं टिकेगी। अगर उसके बहुत
नहीं, बड़ा बड़ा वादा, बड़ा दावा कर रहे हैं आप।
तो कोई कोई हम दावा वादा नहीं करते, हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं। जब मैं चुनाव लड़ा था मैंने कहा था मैं भारी अंतर से जीतूंगा, जीता। फिर अभी विधान परिषद का एक उपचुनाव हुआ था शिक्षक वाला हमारे यहाँ सारण में, अफाक अहमद को मैंने लिख कर लोगों को दे दिया था कि जीत रहे हैं, वो जीते।
जी।
उसी तरह से अगर 2025 में चुनाव होगा तो साफ कर देंगे।
नहीं, नहीं, अभी तक तो पार्टी भी फॉर्म नहीं हुआ है आप लोगों का, अभी यात्रा चल रही है, यात्रा के दौर में हैं आप लोग, और आज कह रहे हैं कि हम सरकार बनाएंगे।
सागर जी, पार्टी बनाने में कितना टाइम लगता है? हम हम
माने आज पार्टी बनाएंगे, कल चुनाव में आएंगे और Bihar की जनता आपको आशीर्वाद देगी।
हाँ एकदम एकदम देगी। Bihar की जनता ऊब चुकी है इन तीनों दलों से। ये तीनों दलों के जो गठबंधन है, इससे Bihar की जनता ऊब चुकी है, विकल्प तलाश रही है। हम लोग जब गांव में जाते हैं, जब पदयात्रा के माध्यम से जब पहुंचते हैं प्रशांत जी, और लोगों के बीच जब हम लोग बैठते हैं तो लोग लगता है कि अरे भाई भगवान से जो मांग रहे थे भगवान ने भेज दिया हमको। तो 2025 के बाद अपने 2025 में इसलिए कह रहा हूँ कि अभी दसवां जिला समाप्त हुआ है, आज ग्यारहवें जिले मधुबनी में प्रवेश हो रहा है और अड़तीस जिले हैं। धीरे धीरे करना पड़ेगा। काई जब बहुत जोर की जमी हुई तो काई को छुड़ाना है, तो इतना समय मिलना चाहिए कि हम हर जगह पहुँच सकें।
और हम लोग पहुँच, जहाँ पहुँच जाएंगे वहाँ झाड़ू मार देंगे, वहाँ आप चिंता मत कीजिए। वहाँ से हमारा जो संकल्प है कि कम से कम 80% जो विधायक आज हैं वो राजनीति से संन्यास ले लें।
लेकिन बड़ी बात अब सर कह रहे हैं कि अभी नीतीश कुमार जी जातिगत जनगणना कराकर अपने आप को एकदम तरोताज़ा महसूस कर रहे हैं और पूरे Bihar से हट के पूरे देश में इनकी ख्याति बढ़ रही है। लोग आ, मतलब प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, तमाम जो मुख्यमंत्री हैं।
बहुत बड़े बड़े विद्वानों का नाम आप ले रहे हैं, नीतीश कुमार, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, लगता है कितने बड़े बड़े नामों को आप नाम गिनवा दिए।
जी जी,
ये सब सब फूंके हुए कारतूस है, किसका नाम ले रहे हैं आप? और जाति जनगणना को तो जनगणना मत कीजिए, सर्वे हुआ और सर्वे सरकारों को करना भी चाहिए, लेकिन करके सार्वजनिक तब किया जाता है जब उसमें राजनीतिक रोटी सेकनी होती है। तो राजनीतिक रोटी सेकने के लिए ये सार्वजनिक किया गया है, इससे और कुछ नहीं होना है। चाहते हैं कि जैसे मंडल कमंडल उन्नीस सौ नब्बे के दशक में चला था, उस तरह से फिर भी ये, ये मंडल टू चलाने के चक्कर में है और भाजपा लगी हुई है कमंडल टू चलाने के चक्कर में। काठ की हांडी एक बार चढ़ सकती है, बार बार नहीं चढ़ सकती। कोई मंडल टू और कमंडल टू नहीं चलने वाला है।
पलायन आपकी सरकार आएगी तो पलायन रुक जाएगा Bihar में।
बिल्कुल रुक ही नहीं जाएगा, रिवर्स कर देंगे। जो पलायन की है वो पाँच साल के अंदर वापस आ जाएंगे। कम से कम पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की नौकरी करने के लिए Bihar के बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, जो बड़ा काम कर रहे हैं वो दुनिया में कहीं भी जाए जाता ही है। लोग लोग हर हर राज्य के लोग जो है सब पूरे विश्व में घूमते हैं, हमारे लोग भी घूमेंगे, लेकिन बड़ा काम करने के लिए, केवल पेट पालने के लिए उनको Bihar छोड़कर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
आज का पटना में आप लोग का क्या कार्यक्रम है?
आज एक संतोष महतो जी हैं जो जनता दल यूनाइटेड के अति पिछड़ा प्रकोष्ठ के अध्यक्ष हुआ करते थे, प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे और फिर वो आरसीपी सिंह जी के साथ में भाजपा में चले गए थे।
जी, वो जनता दल वहाँ से फिर भारतीय जनता पार्टी।
उन्होंने 25 तारीख को जनसुराज के साथ अपना योगदान दे दिया है। अब उनके नेतृत्व में आज करीब करीब 500 अति पिछड़ा समाज के लोग, बड़े बड़े चेहरे और तीसों जिले से पूरे Bihar से लोग आ रहे हैं। और आज हमारा जनसुराज कार्यालय में पाटलिपुत्र में आपको भी मैं निवेदन करूंगा कि आप भी आएँ। एक बजे के आसपास वो 500 लोग जो हैं जनसुराज का झंडा थामेंगे और इस तरह से हम लोग जो है सो गांव-गांव में पहुंचने का काम कर रहे हैं।
सर एक अंतिम सवाल, देखिए बहुत आशाएं रहती हैं जब कोई नया दल आता है, जब कोई नया पार्टी आता है, नई सोच के साथ आता है। आम आदमी पार्टी उसकी प्रत्यक्ष उदाहरण रही है, आंदोलन से निकली हुई पार्टी थी, लाखों करोड़ों लोगों ने अपनी नौकरियां छोड़ दी, जिंदगी लगा दी, लेकिन फिर ताक पात के वही चीज़ हो गई। तो जनसुराज पर लोगों का विश्वास कैसे हो, कैसे वो पुरानी सभी परिपाटियों को फेल करके नई परिपाटी गढ़ेगी, कैसे विश्वास दिलाएंगे Bihar के लोग?
देखिए, दिल्ली में जो प्रयोग किया गया ना, वो आंदोलन नहीं था, वो आंदोलन नहीं था, वो एक जालसाज ने एक तरीका निकाला था कि किस तरह से एक आज के गांधी अन्ना हजारे को सामने करके उनकी आड़ में रहकर और Bihar और दिल्ली की जनता को बेवकूफ़ बना दिया जाए और सत्ता अपने हाथ में कर दिया जाए और जो जो बातें की हैं सब बातों को, को ताक पर रख के वही करें जो पहले के कांग्रेसी सरकार किया करती थी और उसको थोड़ा बड़े स्केल पे करें। तो केजरीवाल ने तो निश्चित रूप से निराश किया है लोगों को, क्योंकि लोग केजरीवाल को समझते कुछ और थे, क्योंकि केजरीवाल स्वयं कहते भी थे, लेकिन बेशर्म आदमी है, कोई शर्म नहीं है। आज शीश महल वाले कांड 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 में फंस गए।
तो फिर आप पे लोग कैसे विश्वास करेंगे?
अब हमारा काम है, हम तो कोई केजरीवाल की तरह कोई अचानक कहीं से निकल के आए नहीं, हम तो दूसरी बार जनप्रतिनिधि हैं, बारह तेरह सालों से लोगों के बीच में।
नहीं, आप पूरे जनसुराज की हम बात करें, प्रशांत किशोर जी की बात करें, चूँकि प्रशांत किशोर के बारे में ये बातें होती हैं कि उनका कोई विशेष आइडियोलॉजी नहीं है।
मैं जनसुराज की बात कर रहा हूँ तो पस, पस, पस,
कभी ममता बनर्जी को चुनाव लड़ा दे, जिता देते हैं, कभी नीतीश कुमार को चुनाव जिता देते हैं, कभी किसी और को चुनाव जिता देते हैं, तो कोई खास आइडियोलॉजी नहीं है प्रशांत किशोर की।
वो जो आप बता रहे हैं वो आइडियोलॉजी वाला काम ही नहीं था। वकील जब जिस तरह से मुवक्किल के लिए काम करता है उस तरह से उन्होंने एक विधा में मास्टरी हासिल की है कि चुनाव लड़वाना और जितवाना। और उनकी जो कंपनी थी आईपैक, वो आईपैक इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट लेती थी और काम करती थी। आज भी आईपैक है, आईपैक में वो नहीं जुड़े हुए हैं, लेकिन आईपैक अभी भी जहाँ जहाँ काम करेगी वो वही काम करेगी। उस, उसका आइडियोलॉजी से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो क्लाइंट और प्रोफेशनल तरीके का चीज़ है।
नहीं, प्रोफेशनल तरीके से
लेकिन प्रशांत किशोर जी ने तो पाँच नौ मई दो हज़ार एक दो मई दो हज़ार इक्कीस को ही घोषणा कर दिया कि अब मेरा उससे कोई मतलब नहीं है।
अलग
फिर वो एक वर्ष बैठ कर उन्होंने प्लानिंग किया कि क्या करना चाहिए और फिर दो मई 2022 को आकर उन्होंने घोषणा की कि अब जनसुराज पदयात्रा शुरू करेंगे, अभियान शुरू करेंगे और Bihar को एक नया विकल्प देने का प्रयास करेंगे। उन्होंने तो यहाँ तक कहा था, कहा था और कहते हैं आज भी कि मैं ना कोई इलेक्टेड ना कोई सिलेक्टेड किसी पद पर नहीं रहूँगा, लेकिन मुझे Bihar के सही लोगों को चुनकर बाहर निकालना है, सही सोच वाले लोगों को निकाल कर और सामूहिक प्रयास से Bihar को एक नई नया राजनीतिक विकल्प देने का काम करना है। और चूँकि जब विकल्प तैयार हो जाएगा तो चूँकि वो पहले से ही चुनाव लड़वाना जितवाना तो जानते ही हैं, तो ये जो नई टीम जो तैयार होगी उसको जितवाने का भी काम लेंगे वो और जितवाएंगे।
तो चलिए देखिए, ये सच्चिदानंद जी थे। जनसुराज एक ऐसी मुहिम है जो कि Bihar के लोगों को नई विकल्प देने के लिए तैयार की गई है। अब आने वाले समय में देखते हैं, बड़ा वादा सच्चिदानंद जी ने यहाँ से कर दिया है कि 2025 में लोग तो सोच रहे थे कि आगे इस तरह की चर्चाएं होगी, लेकिन इन्होंने स्पष्ट मतलब दावा कर दिया है कि 2025 में ही इनकी सरकार बनने जा रही है। अब देखते हैं कि
और 200 सीटों के साथ मैंने 80 परसेंट कहा था, भूल गए आप, 80 परसेंट विधायकों को परमानेंट रिटायरमेंट लेना पड़ जाएगा, नए लोग आएंगे।
जी।
नए लोग, नई सोच वाले सही लोग आएंगे और उनका स्थान लेंगे, और जो पुराने जो बहुरूपिये जो हैं वो हमेशा के लिए रिटायरमेंट ले लेंगे, ये कह रहा हूँ मैं।
अस्सी प्रतिशत सीटों के साथ, ये भी एक बड़ा बड़ा दावा है। चलिए तो देखते हैं इनके दावे किस प्रकार के, अब इस पर प्रतिक्रियाएं किस प्रकार की आती हैं। भारतीय जनता पार्टी पूरी फुल फेज में आ गई है चुनाव की तैयारियों में, राजद है, जनता दल यू के लोग हैं। अब देखिए कि आने वाले समय में राजनीति किस तरह करवट लेती है। Bihar की राजनीति हर दिन नई मोड़ दिखा रही है। खैर, खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bharat Live. बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।